आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं इन्फोसिस स्टॉक के बारे में। आज के ट्रेडिंग सेशन में हमने देखा कि मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड आते हुए दिखा, एक ब्रेकडाउन आते हुए दिखा और इस ब्रेकडाउन में देखेंगे तो IT sector अभी भी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। मेरा पर्सनली व्यू IT stock को लेकर के बुलिश है। IT stock और metal stock next perform performing sector होने वाला है, जहां देखेंगे सभी सेक्टर मोर देन वन परसेंट के डाउन ट्रेंड में है। IT अभी भी लॉन्ग बिल्डअप में है और 0.20% के अप ट्रेंड में है। इन्फोसिस की बाइंग जोन 1580 टू 1600 की रहने वाली है, जहां 1550 के नीचे के एसएल को फॉलो करेंगे फॉर टारगेट ऑफ 1650 टू 1720 तक के easily levels within maximum one to two month के ड्यूरेशन में दिखने वाला है। इस पोजीशन को अगर आप ऑप्शन के थ्रू लेते हैं तो श्योरली हेज करेंगे, ऊपर के कॉल को सेल करके। अगर आप फ्यूचर बाइंग करते हैं cash short to medium term के लिए यहां से IT stock favourable है। और निफ्टी का ओवरऑल देखिए तो 17,500 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। रिवर्सल लेकर के अगेन एक ऑल टाइम हाई निफ्टी के अंदर बनते हुए दिख।